नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। एक बहुत बड़े लेखक है दोस्तों जिनका नाम है रॉबिन शर्मा, आपने ज़रूर इनका नाम सुना होगा। तो इन्होंने अपने जीवन की एक छोटी सी एक ऐसी घटना कही और वो जो छोटी सी घटना है हमको बहुत कुछ सिखाने वाली है और उसी तरीके से उन्होंने अपनी किताब में भी वो बहुत ही अच्छे से कहने की कोशिश करी है। वो ये कहते हैं कि एक बार वो मतलब एक दुकान से बाहर निकले और उस दुकान से बाहर निकलते समय एक महिला अपने एक छोटी बच्ची को लेकर ऐसे जा रही थी और वो जो छोटी बच्ची थी किसी चीज़ के लिए रो रही थी, जैसे बच, मतलब बच्चे रोते हैं वगैरह, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। तो उस बच्ची को वो समझाने की कोशिश कर रही है, लेकिन वो बच्ची मतलब हटी कर रही थी। बाद में उस औरत ने उसको बहुत समझाने की कोशिश करी और बाद में वो मतलब मन ही मन कुछ इस तरीके से उसके मतलब शब्द थे कि जेनिफर अपने आप को संभालो, जेनिफर अपने आप को संभालो। इस तरीके से उसने मतलब मन में दो तीन बार बोला और वो शब्द इनके इन्होंने सुन लिए। और बाद में वो जब मतलब उस रास्ते से निकल कर क्रॉस कर रही थी तब उसने उस महिला ने ये कहा कि सिंडी अच्छे से मेरा हाथ पकड़ो। हाँ, तब ये जो लेखक थे एकदम चौंक गए दोस्तों कि ऐसे क्यों बोल रही है, अभी तो वो बोल रही थी कि जेनिफर अपने आप को संभालो और अभी ये सिंडी ऐसे बोल रही है। तो इनको मतलब रहा नहीं गया और इन्होंने उस जाकर उस महिला को पूछा कि आप तो मतलब अभी जेनिफर ऐसे कह रहे थे, लेकिन आपने मतलब उसको सिंडी अभी पुकारा, तो उसका नाम क्या, मतलब दो दो नाम नामों से आप उसको पुकारते हैं क्या? तब उस महिला ने क्या जवाब दिया दोस्तों, वो हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कभी-कभी छोटी-छोटी ऐसी घटनाएं भी हमें बहुत कुछ सिखाती है। तब उस महिला ने यह कहा कि सिंडी मेरी बेटी का नाम है और जेनिफर मेरा नाम है। और ऐसा कह के दोस्तों उसने क्रॉस किया और जो लेखक थे एकदम सोच में ही पड़ गए। ये जो बात है आपने मतलब क्या सीखा, ये आप सोचना कि अब तक मतलब मैंने जितनी आपको कहानी कही उससे हमें क्या सीख मिलती है। इस कहानी से दोस्तों हमें ये सीख मिलती है कि वो जो बच्ची थी वो बहुत ज़्यादा हट कर रही थी, ज़िद कर रही थी और इस इसलिए वो महिला उसको समझाने की कोशिश कर रही है। और एक स्टेप पर दोस्तों हम किसी को समझा रहे हैं लेकिन वो अगर सुन ही नहीं रहा है तो एक स्टेप में दोस्तों हमारा जो गुस्सा है वो एकदम उफान मतलब पकड़ लेता है, एकदम मतलब एक ज्वालामुखी जैसे ऊपर आ जाता है। बच्चों के साथ तो बहुत बार दोस्तों हम समझाने की अच्छे से कोशिश करते हैं लेकिन हमारा जो गुस्सा है वो एकदम ज्वालामुखी जैसे फट पड़ता है। तो वैसा ही उस महिला के साथ अभी होने वाला था क्योंकि उसके बच्चे नहीं सुन रही थी, इसलिए दोस्तों एकदम जब उसका ज्वालामुखी जैसे एकदम गुस्सा फट पड़ेगा तब वो अपने आप को कह रही थी कि जेनिफर अपने आप को संभालो, जेनिफर अपने आप को संभालो। और उसके बाद उसने अपने मन को शांत किया और बाद में अच्छे से अपने बेटे को समझाने के बाद वो मतलब उसको लेकर जाने की कोशिश कर रही थी। ये जो बात है दोस्तों हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं भी मतलब खुद की भी बात करता हूँ कि मुझे भी पहले यही लगता था कि बाकी की चीज़ों में मतलब मैं शायद मतलब बुरा हो सकता हूँ, लेकिन वो मेरे मतलब मैं कभी भी किसी पर क्रोध नहीं करूँगा। लेकिन सिचुएशन दोस्तों भगवान का जो मतलब ब्रह्मांड जो है ना दोस्तों, वो मतलब सारी चीज़ें उसको हमारे बारे में पता है। हम मतलब हमारे जन्म से लेकर मतलब अब तक हमने क्या किया है दोस्तों, वो सारी चीज़ें उसको हमसे ज़्यादा पता है हमारी आत्मा के बारे में। इसलिए वो हमारे सामने वैसी सिचुएशन लाएगा ही। और जब ये बात मेरे मन में आई थी दोस्तों, उसके सिर्फ दो दिन के बाद ऐसी सिचुएशन हो गई कि मेरा भी ऐसा गुस्सा फट पड़ा और उसके बाद मेरे ही मन में कहीं ना कहीं मुझे जवाब दिया कि तुम तो कह रहे थे कि तुम कुछ सिचुएशन में बहुत अच्छे से मतलब ये कर सकते हो। तो ऐसी जो बातें हैं दोस्तों हम सबके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि गलतियाँ हो सकती है दोस्तों, जितनी मतलब लोग गुस्सा करते हैं उससे ज़्यादा हमें गुस्सा आ सकता है, लेकिन दोस्तों उससे हमें कुछ सीखना होगा। मैं कुछ गलत तो नहीं ना कर रहा, इस तरीके से हमें सोचना होगा। ये जो बात है भगवान श्री कृष्ण जी ने खुद कही है कि जो काम, क्रोध और लोभ है, ज़्यादातर जो मतलब जो लोग नरक में जाते हैं, जो लोग एकदम निचले स्तर पर जाते हैं, तो उसमें से दोस्तों एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जो लोग हैं वो काम, क्रोध और लोभ के वजह से नरक में जाते हैं। तो ये जो काम, क्रोध, क्रोध दोस्तों दो नंबर पर ही उन्होंने कहा है, मतलब ये जो क्रोध है ये छोटी सी बात हमें लग सकती है, लेकिन दोस्तों ये जो क्रोध है हमारे साथ मतलब कितना बुरा कर सकता है, आप सोचो दोस्तों। मेरे मौसी के जो हस्बैंड थे वो होमगार्ड थे और एक बार वो उनका जेल में मतलब शिफ्टिंग थी, तो जेल में जब वो रहते थे अपने मतलब काम के वजह से वहाँ पर शिफ्टिंग उनकी हो गई थी सिक्योरिटी के लिए, तो वो ये कह रहे थे कि जो कैदी वगैरह होते थे वो उनसे कभी-कभी बहुत ही प्यार से बात करते थे, ये तो ये भी उनसे बात करते थे। तो ज़्यादातर कैदी दोस्तों वो उनसे, उन्होंने उस उनको यही कहा कि उनको उम्र कैद की या फिर बड़ी-बड़ी सज़ा हुई थी दस साल की, बीस साल की, तब उन्होंने ज़्यादातर यही कहा कि मैंने गुस्से में किसी पर मतलब हाथ उठाया, मैंने गुस्से से किसी का खून कर दिया, मैंने गुस्से से मतलब किसी का इतना बुरा किया कि आज मुझे कितना पछतावा होता है। मैं आपको उन कैदियों से दोस्तों हम जो सीख सकते हैं वही कह रहा हूँ कि ऐसा कुछ भी हमारे हाथों से ना हो दोस्तों गुस्से में कि मतलब हमें ज़िंदगी भर पछतावा हो। आज मतलब हमने किसी को फटक से कुछ बोल दिया और हम उसको सॉरी बोल सकते हैं, मतलब उससे हमें निकलना बहुत आसान है, लेकिन उन कैदियों के बारे में सोचो दोस्तों जिनको इतना गुस्सा आया कि उन्होंने इतना बुरा किया। बस मतलब मुझे लगता है कि उन्होंने एक ही इंसान को मारा नहीं है, उन्होंने उसके पूरे परिवार को मतलब दुख दिया है, अपने खुद के भी परिवार को दुख दिया है, वो खुद आज जीवन भर पछतावे में जिएंगे। ये जो बात है दोस्तों इतनी छोटी नहीं है, मतलब ये जो बात है दोस्तों हम सबके लिए बहुत कुछ सिखाने वाले है कि जीवन में गुस्से मतलब गुस्से को काबू करना हमें सीखना चाहिए। ये जो गुस्सा है इतने बड़े बड़े हमसे पाप करवा सकता है कि हम सोच भी नहीं सकते। आज भी मैं कुछ लोगों को देखता हूँ, नहीं मुझे गुस्सा जब आता है तो मैं अपने आप पर काबू नहीं कर पाऊँगा, पा सकता वगैरह, हम बड़ी बड़ी बातें बोलते हैं, लेकिन हमें काबू करना सीखना ही होगा। कुछ भी मतलब व्यवहार हो, जैसे कुछ लोग हंसने की कोशिश करते हैं, कुछ लोग इस तरीके से अपने आप को संभालते हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि मन में एक से सौ तक आप आंकड़े गिनना, ऐसी जो बातें हैं दोस्तों आप कुछ भी करना लेकिन अपने गुस्से पर काबू करने की कोशिश करना। जो बातें दुनिया में मतलब पैर से हो सकती है वो गुस्से से कभी भी नहीं हो सकती। जो क्रोध है दोस्तों बड़े बड़े पापों को मतलब कहीं ना कहीं जन्म देता है, इसलिए हमारे हाथों से ऐसा कुछ भी ना हो दोस्तों जिसका पछतावा हमें मतलब ज़िंदगी भर हो। इसलिए जितना हो सके दोस्तों अपने आप को संभाल कर जीवन में आगे बढ़ना होगा। काम हो, क्रोध हो, लोभ हो या फिर और भी जो पाप है दोस्तों वो किस वजह से होते हैं उसके बारे में हमें सोचकर अपने आप को मतलब कहीं ना कहीं कंट्रोल करना आना चाहिए, अपने मन को संतुलित करना आना चाहिए। ऐसा कुछ भी हमें नहीं करना चाहिए दोस्तों जिसका ज़िंदगी भर हमें पछतावा हो। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
डिवाइन हीलिंग कोर्स, ये कोर्स ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। इस कोर्स में हमारे मार्गदर्शक आत्मा को प्रार्थना करना, उनसे जवाब ढूंढने की कोशिश करना, उसके साथ साथ ध्यान की उचित विधि को समझना, हमारी आध्यात्मिक प्रगति के लिए और जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो इस कोर्स में आपको सिखाई जाएंगी। अगर आप इस कोर्स के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें।